सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की अच्छी खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत करा दें कि शिक्षा विभाग ने तो 14 नवंबर को अवकाश की सूचना का एक आदेश जारी कर दिया है, जो कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा। लेकिन अभी हमारे बाल विकास विभाग से छुट्टी के संबंध में लेटर नहीं आया। आपको बता दें, शिक्षा विभाग ने अपने इस आदेश में शिक्षकों को अवकाश के संबंधित क्या लिखा है, जरा सुनिएगा। सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज से ये सूचना जारी की गई है। सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सभी जनपदों के उत्तर प्रदेश के लिए, तो यूपी के सभी जिलों के जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हैं उनको सचिव ने एक लेटर भेजा है प्रताप सिंह बघेल जी ने, और उसमें उन्होंने क्या कहा है, 10 तारीख का ये कल ही उन्होंने एक लेटर जारी किया जिसमें उन्होंने विषय में लिखा है कि दिनांक 14 नवंबर को अवकाश घोषित किए जाने के संबंध में साथ ही अवगत कराया कि उपर्युक्त विषयक परिषद के पत्रांक संख्या बेसिक शिक्षा परिषद जो कि तीस अस्सी चार डैश नौ सौ सतहत्तर तीस बारह दो हजार बाईस का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन संचालित विद्यालय मान्यता प्राप्त बेसिक विद्यालय उनमें वर्ष 2023 में दिए जाने वाले अवकाश तालिका निर्गत है। उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन संचालित विद्यालय और मान्यता प्राप्त बेसिक विद्यालयों में दिनांक 14 नवंबर को अवकाश घोषित किया जाता है। उपरोक्तानुसार कार्रवाई सुनिश्चित करना जो है, जो है करें। तो इसके बारे में मैं आपको समझा दूं माजरा क्या है। आज है 11 नवंबर, आज क्या है, आज है 11 नवंबर और आज दिन है आपका सैटरडे, ठीक। अब फिर कल पड़ेगा संडे, हो जाएगी 12 तारीख, तो ये तो अवकाश समझो खोखट का गया इस बार। फिर उसके बाद जो आएगा मंडे, तारीख आ जाएगी 13, तो दिवाली आपकी 12 और 13 को होगी, क्योंकि दो दिन दिवाली होती है। 12 को कल छोटी दिवाली और 13 को गोवर्धन पूजा होगी, तो वो बड़ी दिवाली। तो इस तरह से दो दिन हो गई दिवाली। अब 13 12 13 में 12 तो संडे ही चला गया। अब 14 तारीख जो आपकी रह गई, तो उस 14 तारीख को भी अवकाश घोषित कर दिया गया। यानी अगर बात करें आ, कल कल रहेगा तो अवकाश ही है संडे का, परसों मंडे दीपावली की छुट्टी, और उसके बाद ट्यूजडे मंगलवार को भी 14 तारीख को भी अवकाश यहां पर घोषित किया गया शिक्षा विभाग में। हमारे बाल विकास विभाग में अभी इस बारे में लेटर नहीं है, लेकिन अब आप सब जानते हैं जब से प्री प्राइमरी एजुकेशन शुरू है तब से अपना बाल विकास विभाग और साथ ही साथ जो है आपका शिक्षा विभाग दोनों एक ही साथ कार्य करते हैं और अधिकतर चीजें एक साथ हो रही। ठीक, तो अब यहां पर अभी शायद इन चीजों में दिक्कतें आए, लेकिन जैसे जैसे आगे समय बढ़ेगा ये चीजें सेम टू सेम मिलेंगी। जैसे खाना बनाने वाला प्रोसेस आप सबको पता है हार्ड कुक्ड का, आने वाले समय में रसोईया ही प्राथमिक विद्यालय के बनाएंगी कोलोकेटेड केंद्रों को और 200 मीटर की त्रिज्या के अंदर के केंद्रों को। तो अब ऐसे में अगर प्राथमिक विद्यालय में जिस दिन छुट्टी होगी तो जाहिर सी बात है आंगनबाड़ी के बच्चों को खाना कौन खिलाएगा, तो वहां भी छुट्टी होने के चांस बढ़ जाएंगे। और एक ही साथ पढ़ाई शुरू हो रही है प्री प्राइमरी एजुकेशन के रूप में, तो उसमें भी आप सब देखते हैं काफी भागीदारी शिक्षा विभाग की रहती है। तो कहीं ना कहीं विभाग अगर समन्वय बनाकर के चल ही रहा है तो छुट्टियों में भी ध्यान दिया जाए, चाहे वो गर्मी की छुट्टी हो, चाहे सर्दियों की छुट्टी हो, चाहे इस तरह के कोई भी अवकाश हो, अगर उनके लिए आते हैं तो आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए भी वो चीजें अक्षरशः लागू हो। और हमारा बाल विकास विभाग इन मामलों में ध्यान नहीं देता, लेकिन शिक्षा विभाग को ध्यान देने की जरूरत है कि वो जब लेटर जारी किया करें तो कम से कम प्री प्राइमरी के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों को भी जो प्राथमिक विद्यालय में है उनके बच्चों को लेकर के भी इस तरह से सूचना जारी करें, ये अति आवश्यक है। अगर आप हमारी बात से सहमत हैं तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखना। आलोक जी हैं बिहार से, इन्होंने बिहार की जानकारी स्वरूप अवगत कराया है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं का महापड़ाव स्थगित हो गया। 11 नवंबर को कल का एक आर्टिकल है पटना में हिंदुस्तान में प्रकाशित है कि बिहार राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी यूनियन एटक और सीटू के बैनर तले चार दिनों से जारी घेरा डालो डेरा डालो जो महापड़ाव है उसको स्थगित कर दिया गया। इससे पहले शुक्रवार को गेट पब्लिक लाइब्रेरी गर्दनीबाग में सभा हुई। मौके पर एटक अध्यक्ष कुमार बिंदेश्वर ने कहा, सिर्फ चार दिवसीय महापड़ाव खत्म हुआ है, लेकिन आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं की हड़ताल जारी रहेगी। संघ की प्रदेश अध्यक्ष प्रतिमा कुमारी ने कहा, जब तक सरकार मांगों को पूरा नहीं करती तब तक आंदोलन करते रहना है। समर्थन में आई कई नेता, तो गर्दनीबाग धरना स्थल पर कई दलों के नेता भी पहुंचे। भाजपा विधायक आलोक रंजन ने कहा, आपकी मांगों के समर्थन में है। आ, आ, जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने कहा, मेरी हिस्सेदारी सरकार में हुई तो संविदा को खत्म कर दूंगा। उन्होंने आंगनबाड़ी सेविका सहायिका पर लाठीचार्ज की निंदा की। लोजपा जो यहाँ पर महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष स्मिता शर्मा ने कहा, छठ महापर्व के बाद होने वाले आंदोलन में हमारी पार्टी का भी समर्थन रहेगा। तो कुल मिलाकर के कई लोग समर्थन में आ रहे हैं आंगनबाड़ी बहनों के। अब देखना यह है कि आगे भाई क्या होता है और कैसे होता है, क्योंकि विभाग ने बिहार में कार्रवाइयां भी तेज कर दी हैं। आप सबने देखा है 2000 बहनों के ऊपर उनको सेवा से हटाने को लेकर के एक आर्टिकल भी सोशल मीडिया मीडिया में अखबारों में प्रकाशित है। साथ ही साथ आपको इस बारे में कुछ कहना हो तो कमेंट में कह सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ बाल विकास परियोजना पदाधिकारी अररिया शेखपुरा से 10 तारीख को एक ये लेटर जारी हुआ, वो भी सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका परियोजना जो अररिया पड़ती है, जिला जो शेखपुरा है वहां के लिए। और यहां पर क्या बोला गया वो भी सुनिए। 29 सितंबर से हड़ताल में जो सम्मिलित होने एवं अपने कर्तव्य पर वापस नहीं लौटने के संबंध में है। तो जो बहनें प्रदर्शन अभी भी कर रही हैं उनको लेकर के विभाग ने कहा है कि उपयुक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के आलोक में कहना है कि दिनांक 29 सितंबर से हड़ताल में रहने के कारण समेकित बाल विकास सेवाओं पर गंभीर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। बच्चों तथा गर्भवती महिलाओं और जो है धात्री माताओं, इनके लिए पोषाहार और अन्य महत्वपूर्ण सेवाएं भी अवरुद्ध हैं, जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 एवं माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए समय-समय पर निर्गत न्यायादेशों का उल्लंघन है। विदित हो कि आईसीडीएस निदेशालय द्वारा 11/10/23 एवं 17/10/23 को विभिन्न दैनिक समाचार पत्रों में प्रकाशित सार्वजनिक सूचना के माध्यम से सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को अपने कर्तव्य पर क्रमशः 16/10/23 और 20/10/23 तक तक जो है वापस आने के लिए भी निर्देश दिया गया था। साथ ही कार्यालय ज्ञाप 401 18/10/23 के द्वारा भी निर्देशित किया गया था, किंतु अभी तक अपने कर्तव्य पर वापस नहीं आई। पुनः 4 नवंबर को आप सभी को व्यक्तिगत रूप से सूचना निर्गत करते हुए निर्देशित किया गया, किंतु आप सभी के द्वारा अब तक अपने कर्तव्य पर वापस नहीं आई। जिला प्रोग्राम पदाधिकारी शेखपुरा के द्वारा पत्रांक 982 दिनांक 10/11/23 के द्वारा हड़तालरत आंगनबाड़ी सेविका सहायिका का अलग अलग चयन मुक्ति की अनुशंसा की मांग की गई। अतः उपरोक्त के आलोक में अंतिम रूप से स्मारित करते हुए निर्देश दिया जाता है कि दिनांक 11/11/23 को समय 10 बजे पूर्वाह्न में निश्चित रूप से आप सभी अपने अपने कर्तव्य पर वापस लौटना सुनिश्चित करें, अन्यथा सभी के विरुद्ध दिनांक 29 सितंबर से लगातार हड़ताल में रहने एवं अपने कर्तव्य पर वापस नहीं आने के संबंध में आईसीडीएस निदेशालय पत्रांक 170 दिनांक 20/1/17 द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र संचालन एवं दंड हेतु निर्गत मार्गदर्शिका की कड़िका 2 की उपकड़िका का और खा में निहित प्रावधानों के आलोक में समुचित विधि सम्मत कार्रवाई की अनुशंसा कर भेज दी जाएगी। कृपया इसे सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाए। इस तरह से यहां पर एक ये मामला आया। तो आप लोगों को इस बारे में कुछ कहना हो कह सकते हैं, लेकिन यहां पर नजर ऐसा आ रहा है कि लोकतंत्र में अब आप अपनी आवाज को नहीं उठा सकते। आवाज को उठाएंगे तो नौकरी से हाथ धो बैठेंगे। यही चीजें यहां पर दिखाई दे रही हैं। अन्यथा समस्याओं का निराकरण करने की बजाय इस तरह से प्रदर्शन ना करने और जो कर रहे हैं उन पर दबाव बनाने का पूरा प्रयास इस तरह से किया जा रहा है। सेवा समाप्तियों के लेटर भी कई जगह से बिहार में जारी हो चुके। जूली कुमारी बहन शेखपुरा बिहार से, जिन्होंने ये जानकारी से ऑल इंडिया को अवगत कराया। वहीं दूसरी तरफ एक और आर्टिकल है जो कि 8 नवंबर को ये जागरण में प्रकाशित हुआ है, आप यहां पर देख सकते हैं, जिसमें लिखा गया बच्चे आते हैं 4 से 6, पोषाहार में एंट्री रहती है 30 से 40। यानी फर्जीवाड़े को लेकर के एक आर्टिकल आया है कि बच्चे केंद्र पर पढ़ने आते हैं, जो है चार से छह बच्चे और वहीं एंट्री में चढ़ा दिए गए हैं तीस तीस चालीस चालीस बच्चे। तो ये जो फर्जीवाड़ा है इसको लेकर के एक आर्टिकल प्रकाशित हुआ है और ये कई केंद्रों का ऐसा हाल है और इसीलिए ये चीजें जो है यहाँ पर आ, सामने देखने को मिलती हैं। जब भी वहां कोई चेक करने जाता है तो बच्चे कोई दो, कोई तीन, कोई चार, कहीं कहीं सेंटर बंद, कहीं कहीं एक बैठा, कोई दो बैठे, ऐसी स्थितियां। और वहीं रजिस्टर अगर देखे जाएं तो उसमें तीस बच्चे, चालीस बच्चे पंजीकृत कर दिए जाते। तो पोषाहार को लेकर के ये पूरा एक बड़ा जो खेल है उसी को लेकर जागरण में ये एक आर्टिकल आया है फतेहपुर जनपद के लिए, जिसमें देखो लिखा है छह बच्चे मौजूद, पंजीयन सौ से अधिक जो है शहर के महाजरी मोहल्ले में खुले आंगनबाड़ी केंद्र में मंगलवार को सुबह ग्यारह बजे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता केंद्र में मौजूद मिली। यहां पढ़ने के लिए सिर्फ छह बच्चे ही पहुंचे थे, जबकि केंद्र में पंजीकृत बच्चों की संख्या सौ से अधिक है। बताओ, सौ से ज्यादा बच्चे पंजीकृत हैं। अब अब आप सोचो कि वो टोटल तीन से छह वाले अगर सौ होंगे तो ये तो बहुत बड़ा एक फर्जीवाड़ा हुआ। तो अनुमान यह है तीन से छह वाले ना होकर के पूरे बच्चे सौ हो सकते हैं। अब अखबार वालों को भी इतना नहीं पता कि जो है उनके तीन से छह वाले बच्चे कितने थे पंजीकृत। भाई पढ़ने तो वही आएंगे सेंटर पर, जो सात माह से तीन वर्ष वाले तो आएंगे नहीं, तीन से छह वाले आएंगे। तो अब ऐसे में आप देख सकते हैं यहां पर बच्चे मौजूद ना होने का एक ये दिक्कत है। लेकिन जाहिर सी बात है चार से छह बच्चे मौजूद मिले हैं तो इसमें भी कमी ही है कि जहां बच्चे बीस पच्चीस तीस तो आराम से हर सेंटर के लिए रहते ही हैं। अब उन केंद्रों को लेकर के चार बच्चे आ रहे हैं तो ये भी एक दुख की ही बात है। और कहीं ना कहीं अगर बाकी बहनों का आप देखती हैं कई जगह काफी मेहनत बहनें करती हैं तो बच्चे बहुत आते हैं, तीन से छह वाले तो आते ही हैं। कई सेंटर ऐसे भी आपको देखने को मिल जाएंगे कार्यकर्ता बहनों के, जहां पर सात माह से तीन वर्ष के बच्चों में जो तीन साल के होने वाले हैं, महीना दो महीना बचा हो अगर शेष, ठीक ठाक है, थोड़ा बहुत आता है, और वो उनके माँ बाप भी उनको सेंटर छोड़ जाते कि कम से कम इनको बैठने सीखने का कुछ और पता चलेगा, वहां जाएंगे तो माहौल खेलना कूदना घर में भी है वहां भी है। तो तीन साल की एज में बच्चा मतलब जो है ठीक ठाक होने लग जाता, तो इसीलिए तीन साल के आसपास के भी बच्चे आने शुरू हो जाते जिनमें महीने खान कम हो। लेकिन मेरा कहना यह नियम मुताबिक तीन से छह वर्ष के बच्चों को ही काउंट किया जाता है। तो यहां पर ये चीजें देखने को मिली हैं। अधिकांश पंजीकृत बच्चे निजी स्कूलों में पढ़ने गए, और बताओ बच्चे स्कूलों में पढ़ने गए हैं तो उन बच्चों का भाई नाम पंजीकृत क्यों है? इसीलिए कहा जाता है बच्चों का उन्हीं का पंजीकरण करना है जो आपके सेंटर आते हैं। ये नहीं कि आपके लाभार्थी क्षेत्र में तीन से छह वाले जितने बच्चे हैं सबका आपने नाम भर लिया और पोषाहार को लेकर के ये दिक्कतें खड़ी होंगी। बच्चा सेंटर तीन से छह वाला नहीं आ रहा आंगनबाड़ी, नाम हटाओ, नाम ना भरो उसका, भरेंगे तो दिक्कतें आपको ही होंगी। साथ ही यहां पर निजी स्कूलों में पढ़ने गए जो कि प्ले ग्रुप में पढ़ते हैं, और यहां पर हालांकि बच्चों की यहां पर जो संख्या कम होने के सवाल पर यही सब चीजें देखने को मिली। साथ ही एक और था, चार सिर्फ चार बच्चे लेते मिले आंगनबाड़ी शिक्षा। बताओ एक और है, दक्षिणी मोराइन टोला में आंगनबाड़ी केंद्र खुला। मंगलवार को इस केंद्र की स्थिति दयनीय मिली और केंद्र में डेढ़ सौ के पंजीयन पर मात्र चार बच्चे शिक्षा ग्रहण करते मिले। अब आप समझ सकते हैं इतने बड़े बड़े आंकड़े जो दर्शाए गए हैं, अगर वाकई में ये कागजों में इतने ही आंकड़े हैं तो ये एक बहुत ही वहां पर कह सकते हैं कि ये दिक्कत भरी चीज है। पोषाहार की एंट्री के नाम पर इस तरह से बच्चों का खेल चल रहा, इसे देखो कोई नजरअंदाज नहीं कर सकता। ये बातें कड़वी भले ही दो चार लोगों को लगे, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता, फर्क सच्चाई से पड़ता है। मैं आपके अच्छे के लिए हमेशा तत्पर रहता हूं सही राह दिखाने के लिए, और वो यही है, बच्चा तीन से छह वाला अगर आंगनबाड़ी सेंटर पढ़ने नहीं आता तो उसका नाम नियम मुताबिक नहीं लिखा जाना चाहिए। बच्चे सात माह से तीन वर्ष में जो आते हैं वो बच्चे सर्वे क्षेत्र के हिसाब से रहते हैं, वो उनके नाम आप लिख सकती हैं, लेकिन तीन से छह वालों के नहीं। अगर आप दर्शाएंगी फर्जी तरीके से तो वो फर्जीवाड़ा ही जो है देखा जाएगा। कागजों में वितरण हो रहा, हकीकत में बेचा जा रहा पोषाहार, छात्र संख्या ऊपर नीचे करने का वर्षों से चल रहा खेल, इस तरह से कि बड़ा मामला सामने हाईलाइट हुआ है अखबार में। तो आप समझ रहे हैं, अब इन चीजों को दो चार लोग अगर ऐसा काम कर रहे होंगे, उनकी वजह से बाकी सब बहनें बदनाम हो जाती कि ऐसा काम चल रहा। हर कोई ये थोड़ी कहेगा फलानी ने किया, यही कहेंगे आंगनबाड़ी ने किया। अब उनमें सबका पूरा एक तरह से दाग लग जाता। तो आप लोग भी अगर हमारी बात से सहमत हैं तो कमेंट में बताएं। मेरा समझाने का बस यही फर्ज है कि आप लोग फर्जीवाड़े को लेकर के कोई कमी मत इस तरह से मतलब यानी फर्जीवाड़ा ना करें कि अपने नौकरी को लेकर आप इस तरह से कमियां छोड़ते चले जाएं अपने लिए कि आगे वो आपके ऊपर कार्रवाई का विषय बन जाएं। तो इसीलिए ना फर्जीवाड़ा नहीं करना है, रियल बच्चे दर्ज करने हैं, रियल तरीके से चीजों को करना है। ये एक बेहतर विकल्प है। समाज में इस तरह से कई चीजें आपकी बरकरार रहेंगी। वहीं आप इस तरह से गलत तरीके से फर्जीवाड़ा करेंगे तो आए दिन आपको डर रहेगा, डेली चिंता सताएगी। तो भैया जो है मस्तिष्क पर वैसे भी इतना प्रेशर है तमाम चीजों का, तो ये फर्जीवाड़े का और डालना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, गलत है। और फर्जीवाड़ा हमेशा ही फर्जीवाड़ा रहेगा। जिस दिन सेवाएं समाप्त होंगी कोई आपके साथ खड़ा भी नहीं होगा और आप जवाब भी नहीं दे पाएंगी। तो इसीलिए मेरा समझाने का फर्ज था कि फर्जीवाड़ा बंद होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। बाकी भाई जिसकी जो मर्जी वो अपना अपने हिसाब से ही डिसीजन लेगा। हमारे समझाने का उन लोगों पर फर्क पड़ता है जो समझते हैं, समझदार हैं और वो सहमत हैं इन बातों से कि आजकल कितनी कार्रवाइयां हो रही हैं और ऐसे में हमारी एक गलती हमारी नौकरी ले सकती है। इन चीज़ों को आप लोग भी थोड़ा वरीयता दें, ध्यान में रखें। धन्यवाद दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए। साथ ही साथ आगे ले चलते हैं आपको अगले वीडियो में, फिर हम कल मिलेंगे।